ओके, रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया। Thank you very much computer, clouds, everyone. हाँ, नाउ स्टूडेंट्स लेट्स स्टार्ट, ठीक है। Okay, alphabetical order of prefixes रहना चाहिए। आवाज आ रही है सबको? क्लियर है? किसी को कोई डाउट नहीं है?
Yes sir. Yes sir.
यहाँ तक क्लियर है सबको? Okay, Third <clears throat> rule number 3 का सी, सी पार्ट क्या होगा?
Yes.
रूल नंबर 3 का सी पार्ट में आप लोग लिख लो, एक छोटा सा रूल है इसमें कि ये रूल आपको रहेगा, आ, prefixes, prefixes are written along with their numbers, along with their numbers, numbers in the longest chain, in the longest chain, ठीक है, written along with their numbers in the longest chain. D part इसी में ऐड करो कि if, if two or more, two or more, if two or more same groups, same alkyl groups, alkyl groups are present, present, then di, tri is used, is used before the name of alkyl group, before the name of alkyl group, ठीक है। इन चारों को अब एक एक करके समझा देते हैं। पहले चारों रूल लिख लो तुम लोग, क्योंकि बोर्ड तब हम नेक्स्ट पेज में जाएँगे। पहले रूल सारा लिख लो जल्दी जल्दी। If two or more same alkyl groups are present, then di tri is used before the name of the alkyl group, ठीक है।
हो गया, लिख लिए इतना? लिख, लिखने के बाद एक बार बोल दीजिएगा लिख लिए तो फिर आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पेज में जाएंगे। <clears throat> Okay, so can I move to the next page? बोल लो, बोल लो, माइक माइक ऑन करके बोल लो। Can I move to the next page everyone?
Yes sir.
Okay, okay, so rule number three A B C D, one more, one more, one more in this E, E, di, tri, etcetera are not considered considered in alphabet alphabetical listing of prefixes, listing of prefixes.
Yes sir.
ठीक है, अब हो गया ये वाला रूल पूरा खत्म। अब इसको हम समझाते हैं एग्जाम्पल, इसको भी नोट कर लो सब। Di, tri, etc. not considered in alphabetical listing of the prefixes. Okay, so let's start. चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> Example, example of this rule. See, carbon, carbon, एक चेन लेते हैं, लंबा सा एक चेन लिया मैंने, दस कार्बन एटम पूरा दे क्या डेकेन कर देते हैं, चलो ठीक है। कितना हो गया, तीन पांच आठ ही हुआ, चलो रहने दो, आठ ही रहने दो, बहुत है। ठीक है, यहाँ पे आपका हम कर देते हैं आ, एक कार्बन, ठीक है, यहाँ पे कर देते हैं एक हम कार्बन, यहाँ पे हम एक और डाल देते हैं, एक तो हो गया, यहाँ पे हम अगर डाल दें दो कार्बन, मतलब इथाइल ग्रुप, ठीक है, ये हो गया, ओके, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके। अब चलो सबसे पहले तो बताओ नंबरिंग किस साइड से स्टार्ट होगा बच्चा लोग, लॉन्गेस्ट चेन कौन सा है इसमें सबसे पहले? लॉन्गेस्ट चेन तो मेरे ख्याल से सिंपल है, यही वाला लॉन्गेस्ट चेन आपका हो जाएगा, इसमें तो सोचना नहीं है क्योंकि वही सबसे लंबा दिख ही रहा है, उससे लंबा वैसा दूसरा कोई दिख भी नहीं रहा है, ठीक है, ये आपका लॉन्गेस्ट चेन हो गया, ठीक है, ओके। अब बताओ इसमें नंबरिंग किस साइड से स्टार्ट करें? <clears throat> नंबर, हाँ स्ट्रेट, वेरी गुड। अब इसमें नंबरिंग किस साइड से स्टार्ट करें, इस तरफ से या फिर रेड वाले तरफ से?
Sir green.
ग्रीन वाले तरफ से स्टार्ट करना है, वेरी गुड। चलो इतना तो समझ गए, नंबरिंग अब करना, ओके वेरी गुड। तो यहाँ पे आपका हो गया one one two three four fifth sixth seventh eighth, ठीक है। अब इसमें हम लोग देख रहे हैं कि टू और सिक्स दोनों पे कौन सा ग्रुप है? मिथाइल ग्रुप है, ठीक है। दोनों पे कौन सा ग्रुप है? मिथाइल ग्रुप है। और ये कौन सा ग्रुप है? ये सी टू एच फाइव हो गया। सी टू एच फाइव मतलब ये हो गया आपका इथाइल ग्रुप, ये हुआ आपका इथाइल ग्रुप, ठीक है। अब जब अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखेंगे तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ई पहले आएगा कि एम पहले आएगा?
E.
E. E.
ई पहले आएगा, ठीक है। तो ई लिखेंगे तो ई के लिए, इथाइल के लिए कौन सा पोजीशन है? तो देखो फोर हाइफन देंगे, उसके बाद लिखेंगे इथाइल, ठीक है। तो यही रूल का एक पार्ट था आपका कि नंबर और लेटर को, नंबर और लेटर को सेपरेट करते हैं हाइफन से, ठीक है। नंबर और लेटर को किससे सेपरेट करते हैं? हाइफन से, ठीक है, ओके। उसके बाद फोर इथाइल के बाद टू और सिक्स में मिथाइल ग्रुप है। तो एक रूल था आपका कि अगर एक से ज्यादा सेम ग्रुप प्रेजेंट हो, एक से ज्यादा सेम ग्रुप प्रेजेंट हो तो डाई ट्राई इन सब प्रीफिक्सेस को साथ में यूज करते हैं। तो यहाँ पे आपको कौ-, कौन कौन से जगह पे है? टू और सिक्स पे। तो यहाँ पे लिखेंगे आप टू कॉमा सिक्स। ये, ये भी रूल का एक पार्ट था कि दो नंबर्स को सेपरेट करते हैं कॉमा से, दो नंबर्स को सेपरेट करते हैं कॉमा से, ठीक है। तो टू कॉमा सिक्स और उसके बाद डाई मिथाइल, डाई मिथाइल, ठीक है, डाई मिथाइल।
मिथाइल।
अच्छा, ये जो डी है इसको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में नहीं हम लोग करते हैं, वही ये ला-, ये लास्ट पार्ट जो आपका लिखवाया है वही नॉट कंसिडर्ड।
डाइट्राइको मिथाइल नहीं कर
हाँ, अल्फाबेटिकल लिस्टिंग ऑफ प्रीफिक्सेस में हम लोग नहीं करते हैं इसको। तो डी यहाँ मत सोचिएगा कि डी को पहले क्यों नहीं लिखे, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं ई को और किसको, एम को, डी को नहीं देख रहे हैं। समझ में आ रहा है बच्चा? किसी को दिक्कत है इसमें? क्लियर है सबको?
अच्छा yes sir.
ठीक है। और उसके बाद आपका वर्ड रूट रहेगा। वर्ड रूट क्या होगा आपका? ऑक्ट। यहाँ पे क्या है वर्ड रूट आपका? ऑक्ट। और यहाँ पे आपका प्राइमरी सफिक्स क्या होगा? एन होगा, क्योंकि सारा का सारा सिंगल बॉन्ड्स है तो आपका एन होगा। ये अभी हम ये ठीक है, ऑक्ट एन होगा, ठीक है।
N.
तो अभी तो चलो, अभी तो अभी और भी रूल्स बचा हुआ है, तो ये वाला अभी रूल्स अभी हम लोग और देखेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है सभी को? मेरा जितना भी शिष्य लोग सब है, ईच एंड एवरी शिष्य, इज इट क्लियर?
Yes sir.
ठीक है, can I move ahead next page?
Yes, yes.
Yes sir.
Yes.
Yeah, you can go.
Sir.
Okay, so next rule, rule number four.
Rule number four, <clears throat> rule number four, rule number four है आपका प्राइमरी सफिक्स को लेकर के, ठीक है, किसको लेकर के है? प्राइमरी सफिक्स को लेकर के रूल नंबर फोर है, ठीक है, प्राइमरी सफिक्स, ठीक है, प्राइमरी सफिक्स। रूल नंबर फोर के ए में लिखो, किसके लिए रूल है ये? प्राइमरी सफिक्स को लेकर के है। रूल नंबर फोर का ए लिखो, if, if no multiple bonds, if no multiple bonds, bonds are present, present in the longest chain, longest chain, then primary suffix, P suffix कर दे रहा है, primary suffix ane is used, A N E is used, ठीक है, ओके। उसके बाद सेकंड, इफ डबल बॉन्ड और triple bond bond is present, if a double bond और ट्रिपल बॉन्ड इज प्रेजेंट, एक भी, अगर एक भी डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आपको मिलता है present, then, then don't use ane in the primary suffix, don't use ane in, don't use ane in the primary suffix, primary suffix, rather, rather use ene for double bond, double bond along with its, along with its position, position in the chain, in the longest chain.
and yne for triple bond, triple bond along with its position in the longest chain, with its position in longest chain. यहां तक लिखो, फिर इसी में रूल नंबर 4 में और भी पार्ट्स लिखवाएंगे, पहले इतना लिख लो, इसको समझाएंगे बाद में, पहले रूल्स लिखा देते हैं।
सर लिख लिए।
बाकी सब लिख लियो, सब लिख लियो, ईच एंड एवरी वन, बच्चा लोग
Yes sir.
Yes sir.
हो गया सबका? ओके, अब चलते हैं, अ, सी वाला, इसी रूल में आगे देखते हैं। <clears throat> सर सक्षम बोलता है नोट, अरे सक्षम लिख जल्दी, सक्षम नोट कर लिया?
No sir.
नो सर, अच्छा ठीक है ठीक है, करो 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 जल्दी करो जल्दी करो,
नोट्स चाहिए।
Sir करिए।
सर नोट्स दे दीजिए।
नोट्स दे देंगे। अच्छा लेकिन कर लो, अच्छा रहेगा क्लास।
We want notes.
हाँ हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं, चलो।
सर लिख लिए।
Then I want to sit down dharna.
सुनिए ना।
आए क्या हुआ? हाँ ठीक है, सी, चलो सी, ओके माइक बंद कर लो सब अपना।
कुछ नहीं सर। मिल सर।
If more than, more than one double bond or triple bond bond is present, present in the longest chain, then we use di, tri, etc. with ene or yne respectively, respectively. ठीक है, ये हो गया सी पार्ट।
और डी पार्ट में, डी पार्ट में लिख लो, if both double bonds, double bonds and triple bonds, triple bonds are present, present in the chain, chain simultaneously,
No sir.
simultaneously, then we use both ene and yne in alphabetical order, in alphabetical order. बोलेगा सर क्या खतरनाक चीज बता दी है, कितना रूल हो गया, इतना रूल तो पढ़े ही नहीं अभी तक। अल्फाबेटिकल ऑर्डर अब जाके खत्म हुआ। अब इसको समझाएंगे, पहले तुम लोग, अ, नोट कर लो, उसके बाद नोट हो गया सबका?
Yes sir.
सर थोड़ा देर रुक जाइए सर।
हाँ ठीक है, ठीक है बच्चा, ठीक है बच्चा, एकदम तुम्हारे लिए रुकेंगे।
यस सर, हो गया।
हो गया ना एवरीवन, सबका हो गया? समझाएं इसको अब इस रूल को।
Yes sir.
चलो ठीक है, इस रूल को देखते हैं। बहुत सिंपल सा रूल है। देखो जैसे मान लो कि एक एक करके समझाते हैं। जैसे मान लो कि स-, अ, सी सी सी, अगर कोई सिंगल, सारा का सारा सिंगल बॉन्ड है, ठीक है, सारा का सारा क्या है, सिंगल बॉन्ड है। इसमें सपोज कर लो एक दो हम सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप भी कर देते हैं, यहाँ पे एक कर देते हैं, यहाँ पे एक कर देते हैं, दो जगह पे कर दिए, ठीक है। तो लॉन्गेस्ट चेन बनाए, नंबरिंग किस साइड से स्टार्ट होगा?
ग्रीन से कि ब्लू से, किस साइड से नंबरिंग करें बताओ?
Green green green.
Sir green.
Green, okay very good. तो ये हो गया one two three four five six seven. आपको दिख रहा है सेकंड और फोर्थ दो सेम ग्रुप है, मिथाइल ग्रुप है, तो कैसे लिखेंगे? Two comma four dimethyl, dimethyl. Word root क्या हो जाएगा? वर्ड रूट हो गया आपका हेप्ट, हेप्ट। और क्योंकि कोई डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है तो फिर हम लोग क्या यूज करेंगे?
In N.
हेप्टेन, हेप्टेन, ठीक है, ओके,
Yes sir.
Yes sir.
ये हो गया। उसके बाद अब देखो डबल बॉन्ड, जब डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड आएगा तब क्या करना है उसको समझते हैं। मान लो हम पहले एक ही डबल बॉन्ड देखते हैं, ठीक है, सेमी कंपाउंड में करें, मेरे को भी दिक्कत नहीं होगा। सेमी कंपाउंड में मिटा मिटा के कर रहे हैं, सब समझ लेना, ठीक है, नोट करते रहना कॉपी में, मिटाएँगे इस वजह से, ठीक है, ओके, ठीक है, तो इसको नोट कर लिए, चलो ये वाला हो गया।
Yes sir.
अब देखो इसी जगह में, इसी जगह में हम थोड़ा सा चेंजेस बस ला रहे हैं। आपका इस पर्टिकुलर पोजीशन पे एक डबल बॉन्ड कर दिए, ठीक है, और एक ही रहने तो अभी क्या, हाँ पहले एक एक डाल के समझाते हैं, ठीक है, पहले एक डाले डबल बॉन्ड, ठीक है, एक डबल बॉन्ड डाले। अब इसका नाम क्या होगा, तो प्रीफिक्स तो वही रहेगा टू कॉमा फोर, ठीक है, two comma four dimethyl methyl oct hept, अभी भी वर्ड रूट वही है हेप्ट। अब लेकिन इन कैसे लिखना है, अब देखो एक भी डबल बॉन्ड आ गया तो अब एन नहीं लिखना है, एन नहीं लिखना है। अगर एक भी डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आ गया है लॉन्गेस्ट चेन में तो फिर एन वर्ड का यूज नहीं करना है, इस बात को आज के बाद ध्यान में रखना, ठीक है। उसके बाद लिखोगे क्या वो जरूरी है। तो हेप्ट कौन से पोजीशन पे डबल बॉन्ड है, सेकंड पोजीशन पे डबल बॉन्ड है, तो यहाँ लिखोगे हेप्ट टू ईन। क्लियर है, कोई डाउट है इसमें, समझ में आया बच्चा, क्लियर है एवरीवन,
Yes sir.
ठीक है, ठीक है, ओके, समझ में आ गया, आगे बढ़े, शांत हो गया सब, ठीक है, हाँ ठीक है।
ये बढ़िए।
अब उसके बाद देखो हम इसी में स्लाइड स्लाइड चेंज करते जा रहे हैं, एक एक रूल समझ में आते चल जाएगा। अब मान लो इसी के जगह पे ट्रिपल बॉन्ड है, यहीं पे आपका डबल के जगह कौन सा बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, इसके साथ में डबल बॉन्ड हटा देते हैं, डबल बॉन्ड हटा देते हैं, यहाँ पे डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड हो ही नहीं सकता है। कोई बता सकता है इस पोजीशन पे ट्रिपल बॉन्ड क्यों नहीं हो सकता है?
हम बोले यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड नहीं हो सकता है, ऐसा क्यों बोले होंगे, क्या लगता है? कार्बन का पांच गो, हाँ फोर से ज्यादा बॉन्ड बन जाएगा, ठीक है, इस वजह से यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड नहीं डाल सकते।
सर वहाँ पे फोर से ज्यादा बन जाएगा।
वेरी गुड। तो यहाँ पे आपका तो फिर डबल ट्रिपल बॉन्ड कहाँ पे डाला जाए? ट्रिपल बॉन्ड यहाँ भी नहीं डाल सकते, यहाँ भी एक काम करते हैं, ट्रिपल बॉन्ड हम लोग यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे डाल देते हैं। ओके, नंबरिंग तो उधर से ही स्टार्ट होगा क्योंकि इधर से भी सेकंड पोजीशन पे ट्रिपल बॉन्ड है, इधर से सेकंड पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप है, तो आ, मेरे ख्याल से इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए क्योंकि लोएस्ट सम रूल के हिसाब से भी होना चाहिए, सब चीज आना चाहिए, तो लोएस्ट सम रूल में यही चीज फॉलो होगा मेरे ख्याल से। ऐसे फिर फॉलो होगा, दो पे करेंगे, उसके बाद चार, ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड को ज्यादा दे दो तो ठीक है, चलो ट्रिपल बॉन्ड को यहाँ ना देके एक मिथाइल ग्रुप ही हटा दो, एक काम करते हैं अभी फिलहाल के लिए ट्रिपल बॉन्ड हम लोग यहाँ पे, यहाँ से मिथाइल ग्रुप हटा दे रहे हैं। ओके चलो ठीक, अब देखते हैं, अब इसका नाम, अब इसका नाम क्या होगा बच्चा बता, कौन बताएगा? नंबरिंग पहले किस साइड से स्टार्ट होगा इसमें? अब नंबरिंग का ऑर्डर ये रहेगा क्या?
No sir.
नहीं रहेगा। अब नंबरिंग किस साइड से स्टार्ट होगा आपका? नंबरिंग होगा अब इस साइड से स्टार्ट होगा, तो ये हो गया first, second, third, third, fourth, fifth, sixth, seventh, ठीक है।
Right.
अब क्या हो गया ये, इसमें कौन सा प्रीफिक्स कौन सा होगा? प्रीफिक्स आपका फोर्थ पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप है, तो four, Four methyl, ठीक है।
Yes sir.
Methyl heptyne, heptyne, four methyl three
उसके बाद हेप्ट, नहीं हेप्टाइन नहीं, हेप्ट टू आइन, ये पोजीशन लिखना बहुत जरूरी है, ठीक है, याद रखना बच्चा लोग।
yne, yne, two yne,
डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, इन और आइन का जब भी वर्ड का यूज करेंगे तो हम लोग देख के करेंगे कहाँ पे है वो। अगर फर्स्ट पोजीशन पे है तब तो लिख सकते हो हेप्टाइन। जैसे मान लो यही ट्रिपल बॉन्ड आपका फर्स्ट पोजीशन पे होता, यही ट्रिपल बॉन्ड आपका फर्स्ट पोजीशन पे होता, यहाँ ना होकर के होता आपका कहाँ पे, फर्स्ट पोजीशन पे, ठीक है, ये होता ट्रिपल बॉन्ड, तब आप लिख सकते थे हेप्टाइन, तब कोई दिक्कत नहीं था लिखने में, तब कोई दिक्कत नहीं है हेप्टाइन लिखने में। अगर फर्स्ट पोजीशन पे है तब डायरेक्टली लिख सकते हो हेप्टाइन, ठीक है।
two heptyne, two heptyne.
हाँ, इसका नाम क्या होगा? इसका नाम हम लोग बोलेंगे तो हो जाएगा, चलो वन है तो वन, वन लिखने का जरूरत नहीं पड़ता, वन को लिखने का जरूरत इन और आइन में नहीं पड़ता है, तो वन को लिखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, तब इस केस में हम लोग डायरेक्टली बोल देते हैं हेप्टाइन।
ठीक है, तब हम लोग डायरेक्टली बोल देते हैं हेप्टाइन, ठीक है, क्लियर है ना, समझ में आया? लेकिन अगर ये सेकंड पोजीशन पे रहेगा तब हेप्ट टू आइन लिखना होगा, थर्ड पोजीशन पे रहेगा ट्रिपल बॉन्ड तो हेप्ट थ्री आइन लिखना पड़ेगा, ये जरूरी है, चाहे डबल बॉन्ड इन लिखो या फिर आइन लिखो, ये दोनों में लिखना जरूरी होता है। क्लियर है सबको? किसी को डाउट है तो पूछ सकते हो, ईच एंड एवरीवन। क्लियर है यहां तक?
Yes sir.
जा सब शांत हो गया रे, सांप सूख गया का जी,
नो सर।
समझ गए सर।
समझ गए सर। समझ गए सर।
समझ गया ना? ठीक है।
Yes sir.
उस, उसके बाद अब, अब देखो, अब, अब क्या करते हैं, अब हम एक से ज्यादा डबल बॉन्ड लेके बता रहे हैं। स-, सक्षम, बादल, प्रियांशु सब एक के बार हाथ उठा दिया, बोलो क्या, क्या पूछना है?
सर गलती से हो गया था सर।
अच्छा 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 ठीक है, ओके। अब इसमें देखो, अब यहाँ पे हम ट्रिपल बॉन्ड है आपका, कहाँ कहाँ पे है ट्रिपल बॉन्ड? एक यहाँ पे है, ठीक है, और एक ट्रिपल बॉन्ड और इसमें हम डाल देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब नंबर लॉन्गेस्ट चेन, लॉन्गेस्ट इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, मिथाइल ग्रुप भी डालना है, ठीक है, डाल देते हैं एक और मिथाइल ग्रुप यहाँ डाल दो, ठीक है। अब इसमें नंबरिंग करेंगे अगर, तो ये आपका लॉन्गेस्ट चेन हो गया, यही आपका लॉन्गेस्ट चेन होगा। नंबरिंग किस साइड से स्टार्ट करेंगे बच्चा, रेड की ग्रीन?
ट्रिपल बॉन्ड की तरफ से ग्रीन से।
हाँ ठीक है, ओके। तो ये हो गया first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, ठीक है। सिक्स्थ पे आपका मिथाइल ग्रुप है तो ये आ जाएगा प्रीफिक्स में, तो सिक्स मिथाइल। वर्ड रूट क्या हो जाएगा, वर्ड रूट हो जाएगा हेप्ट, ठीक है। उसके बाद अब देखो यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन पे भी डबल बॉन्ड है और आपका फोर्थ पोजीशन पे भी डबल बॉन्ड है, तो फिर कैसे लिखेंगे इसको, इसको लिखेंगे हेप्ट वन कॉमा फोर डाई आइन, ठीक है, लिखेंगे हेप्ट वन कॉमा फोर डाई आइन। और इसमें भी याद रखिएगा ये डाई, डाई वाई को जो ना हम लोग अल्फाबेटिकल ऑर्डर में नहीं डालते हैं, ठीक है, तो डाई ये सबको मत सोचना, डाई आइन, दो डबल, दो, दो ट्रिपल बॉन्ड है इसलिए डाई आइन, ठीक है।
नाइन नाइन
हाँ बोलो, कोई कुछ बोल रहा था,
सर नाइन नाइन करा दो।
क्या चीज?
Nine one one comma four nine नहीं है।
डाई आइन होगा, ट्रिपल बॉन्ड है ना,
यस सर।
दा
यस सर।
हाँ ट्रिपल बॉन्ड है तो फिर डाई आइन इन का है होगा।
समझ गए।
यस।
क्लियर है ना सबको?
यस।
को, कोई दिक्कत यहां तक बच्चा नहीं ना? अगर ये, अगर ये, अगर यही सपोज कर लो आपका डबल बॉन्ड होता तब क्या हो जाता, तब हो जाता डाई
No.
तब हो जाता आपका डाई
इन।
ईन हो जाता, तब हो जाता आपका डाई ईन हो जाता। समझ में आ रहा है ना? किसी को कोई डाउट है यहाँ तक बच्चा लोग तो पूछ सकते हो एक बार, नहीं तो फिर आगे बढ़ेंगे। No doubt, very good, okay. अब आ जाते हैं नेक्स्ट पार्ट में। नेक्स्ट पार्ट में अब, अब हम इसी में करते हैं आपका एक जगह यहाँ ट्रिपल बॉन्ड है और यहाँ डबल बॉन्ड है, तब इसका नाम क्या लिखेंगे? अब, अब बहुत बढ़िया हुआ क्वेश्चन, अब बताओ अब इसका नाम क्या लिखेंगे, ठीक है। तो रूल का पार्ट में यही पार्ट एक और समझाना था, एक डबल बॉन्ड भी है एक ट्रिपल बॉन्ड भी है, तो फिर इसका नाम क्या लिखा जाएगा? तो देखो प्रीफिक्स में तो वही रहेगा सिक्स मिथाइल, प्रीफिक्स में वही रहेगा सिक्स मिथाइल, वर्ड रूट भी वही है हेप्ट, ठीक है हेप्ट। उसके बाद अब, अब देखो फर्स्ट पे आपका ईन है और फोर्थ पे आपका क्या है, आइन है, ठीक है। दोनों में अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले कौन आएगा, ई की वाई, ई आएगा।
ई आएगा।
तो यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे हेप्ट वन ई एन।
ई के बाद
अच्छा अब याद रखना, जब भी इन आइन या फिर एन है ना, इन आइन या फिर एन, इस, इस रूल को भी अभी लिखा देते हैं, इन आइन या फिर एन नेम के बीच में आता है तो लास्ट वाला ई नहीं लिखते हैं। तो जैसे ये इन अभी इससे आगे भी नाम बचा हुआ है तो इस इन में लास्ट वाला ई नहीं लिखेंगे, तो क्या लिखेंगे ई एन, फिर उसके बाद फोर आइन, ठीक है। कभी भी तो इस रूल को भी एक रूल में नोट कर लो, उसी में डाल लो, हम रूल लिखा देते हैं ये वाला, ठीक है, ये वाला रूल भी एक लिख, समझ में आया ये वाला पार्ट,
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, हाँ ठीक है। तो इ, इ, इस रूल को लिखो, इस रूल को लिख लो, if, if इन आइन और N is in between, in between of the naming, naming, then we don't write, we don't write last E, last E of in, n और आइन।
Yes sir.
That is we write as we write as N ene और आइन, ठीक है। जब नाम के बीच में आएगा, सपोज कर लो अगर सेकेंडरी सफिक्स कोई फंक्शनल ग्रुप लगा होता तब भी ये चीज होता, क्योंकि सेकेंडरी सफिक्स को तो बाद में लिखते हैं, तो वहां पे फिर ई में ये लास्ट वाला ई नहीं लिखा जाता, जैसे यहाँ पे ई एन ही लिखे, ई नहीं लिखे, ठीक है। क्लियर है बच्चा लोग, कोई डाउट है इसमें पूछ लो एक बार।
No
समझ में आ गया सबको, क्लियर है each and every term over here,
sir, no
No sir.
ठीक है। चलो फिर एक, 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 एक क्वेश्चन देते हैं, इस क्वेश्चन को तुम लोग करो और फिर उसके बाद तुम लोग को जाओ छुट्टी आज दे देंगे, ठीक है। हो गया हाइड्रोकार्बन का आप लोग समझ गए हो, बस एक पार्ट इसमें बचा हुआ है, नेक्स्ट क्लास में खत्म करके आपका हाइड्रोकार्बन का नोमेनक्लेचर, इसका नाम बताना। देखो double bond, triple bond, double bond, ठीक है, ओके, वन टू थ्री, यहाँ पे एक तो दे दो अल्काइल ग्रुप, यहाँ पे भी दे दो एक अल्काइल ग्रुप, अल्काइल ग्रुप दे दिया। चलिए इसका नाम जल्दी से बताओ तो, चलो इसका नाम खाली तुम लोग बता दो, हम समझ लेंगे तुम लोग का रूल ऑलमोस्ट क्लियर है। याद रखिएगा IUPAC नमिंग करते टाइम एक बार रफ वर्क साइड में किया कीजिएगा, कौन कौन से पोजीशन में है, लॉन्गेस्ट चेन अच्छे से करके वैसे करके, ठीक है। और रफ वर्क के बाद अपना फाइनल आंसर दीजिएगा, एक ही बार में आंसर दीजिएगा, पता चला गलत करके धर दिए, ठीक है। तो एक रफ वर्क कर लो, रफ वर्क के बेसिस पे फिर आंसर दो, ठीक है, ओके।
सर
हाँ
बोले
हाँ बोलो बोलो बोलो, नाम बोलो।
sir two comma six dimethyl oct four nine.
Fine.
टू कॉमा, अच्छा चलो नंबरिंग, नंबरिंग तो किसी साइड से भी स्टार्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें मेरे ख्याल से, दोनों में से किसी साइड से भी हो सकता है, सेम ही चीज है।
No sir. No sir.
पाँच छ सात आठ, ठीक है। Two comma seven, two comma seven होगा ना बच्चा, ठीक है। Two comma seven dimethyl मिथाइल। उसके बाद आपका ऑक्ट, ऑक्ट, ऑक्ट के बाद आपका डबल बॉन्ड भी है और ट्रिपल बॉन्ड भी है। ईन और आइन में कौन आएगा पहले? ईन और आइन में अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ईन आएगा, तो इसका मतलब टू कॉमा सिक्स डाई ईन, ईन में ई नहीं लगाएंगे जैसा कि ये नाम के बीच में है इस वजह से। उसके बाद डाई ईन और आइन कहाँ पे है? फोर्थ पोजीशन पे, तो फोर आइन। क्लियर है सभी को? कोई डाउट है इसमें पूछ सकते हो।
सर फर्स्ट में लिखिए दिए थे दिए थे तो टू कोमा सिक्स डाई तीन क्यों लिखे?
अरे टू कॉमा सिक्स डाई इन इसलिए लिखे, टू कॉमा सेवन ये डाई मिथाइल के लिए, इसके लिए है, ये मिथाइल ग्रुप के लिए है।
अच्छा।
इन के लिए डबल बॉन्ड के लिए कहाँ लिखे? डबल बॉन्ड तो सफिक्स में ही लिखा जाएगा ना, प्राइमरी सफिक्स में, ठीक है।
यस।
ये सब प्राइमरी सफिक्स है, ठीक है।
यस
इस और दें एक क्या
यस। हाँ सर।
और दें? ठीक है चलो एक और देते हैं, एक और लो। चलिए इसका नाम बताइए तो।
सर बाद में देते हैं, लिखना शुरू कर दिए थे आप बीच में दे दिए सर।
चलो बता। अरे हम बोले थे, हम लिखे रहे थे तभी तक लिखना स्टार्ट कर दे, जबरदस्ती है क्या? हमको भी सोचने दो, जबरदस्ती करता है, हैं?
सॉरी सर।
मैंने कि जल्दी जल्दी नाम बताओ इसका।
Sorry sir. Yes sir.
वही तो।
इतना बड़ा कंपाउंड दिमाग से बना दे रहे हैं, बताओ तुम लोग किस दिन बनाएगा पता नहीं, जल्दी बनाना सीखो रे।
किधर किधर सर?
कौन आंसर बताएगा, जल्दी से बताओ,
सर बताएं।
बताओ।
Three comma eight di ethyl dec three comma eight
Three three comma eight di ethyl, ठीक है।
di ethyl dec
फिर उसके बाद
three three comma eight
फिर से इसके बाद थ्री कॉमा एट, इसके बाद बताओ थ्री कॉमा एट, हाँ कॉमा एट डाई इथाइल, आगे
hyphen yes sir three three comma eight
थ्री कॉमा एट तुम बच्चा तुम, अच्छा थ्री कॉमा सेवन बोल रहा है वो तो बस, अच्छा हाँ क्या थ्री कॉमा सेवन क्या बोल रहा है बताओ।
Three comma seven.
थ्री कॉमा एट, एट बोल रही थी रिया, बोल रही थी, हाँ थ्री कॉमा एट क्या बोल रही थी?
di ene
डाई इन यहीं पे लगा देंगे बच्चा, अभी वर्ड रूट लिखी नहीं, तुम प्राइमरी सफिक्स डायरेक्ट पहुंच गई।
sir ethyl के बाद डेक बोले थे सो
Three comma eight
अच्छा
एक मिनट।
सर डेक नहीं लिखे आप।
अच्छा तुम हाँ देख नहीं लिखे और अच्छा मिथाइल ग्रुप तुमको नहीं दिख रहा है?
डेक बोले थे। ओह।
ओह जल्दी सही कर, सही कर, सही कर, जल्दी से सही करके बताओ।
सर हम बताएं?
हाँ बताओ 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 कौन है, चलो बताओ।
हाँ।
हाँ बोलो बोलो बोलो।
Three comma eight
Di methyl ethyl
three comma eight, हाँ ठीक है, थ्री कॉमा एट डाई इथाइल लिखा हुआ, आगे बताओ।
methyl.
four comma eight four comma seven four comma seven di methyl
थ्री को three comma eight di ethyl, ये इथाइल ग्रुप है। उसके बाद क्या वो, हाँ उसके बाद
Three three comma eight methyl.
Three comma eight methyl गलत है,
three comma seven methyl.
थ्री कॉमा सेवन बोल रहा है, ये भी गलत है। अब हम एक बार दिखाएं काहे गलत है। देखो सबसे पहले तो लॉन्गेस्ट चेन का नंबरिंग देख लो, one two three four five six seven eight nine ten, ten, ठीक है। तो मिथाइल ग्रुप आपका सेवेंथ पोजीशन और फोर्थ पोजीशन पे है, तो क्या होगा, फोर कॉमा सेवन होगा ना जी।
Four comma seven methyl.
Di methyl की मिथाइल, दो मिथाइल है कि एक ही मिथाइल है?
Di methyl.
डाई मिथाइल, ठीक है, डाई मिथाइल।
Dec
उसके बाद डेक
four comma eight ene.
फोर कॉमा एटीन की three comma three comma seven ene, पहले हाँ, three comma seven third position पे डबल बॉन्ड और उसके बाद सेवन पर बाद वाले पोजीशन से डबल बॉन्ड थोड़ी बताते हैं, पहले बता, पहले पोजीशन, पहले वाले कार्बन से बता, थर्ड पोजीशन,
Sorry,
Three comma seven
हाँ
three comma seven ene.
थ्री को फिर बोलती है इन, डाई इन की इन, दो को इन है, डबल बॉन्ड है कि एक ही है? हाँ
Only E N diene.
डाई इन, उसके बाद
Hyphen
हाँ
six yne.
सिक्स आइन की फाइव आइन, फिर गलती
five five point sir.
फाइव आए
पांचवा, ठीक है फाइव आइन, समझ में आया, ठीक है चलो कोई नहीं है ना, इतना पह-, पहला बार में इतना बड़ा बड़ा देख रहे हो, ठीक है समझ में आया, क्लियर है सबको, कोई डाउट है बताओ मेरे को, और देखो और कराए क्वेश्चन,
Sir एक yes sir.
ये सर और कराए।
Yes, sir.
हाँ अच्छा ठीक है
Yes.
Yes sir.
मजा।
ठीक है ठीक है, रुको एक और क्वेश्चन देते हैं।
Just
अब हम, हम बोलेंगे उसके बाद बनाना, पहले अपने से मन, मनगढ़ंत मत बनाने लग जाना, ठीक है, रुको सोच सोच के देना पड़ता है। चलो हाँ ल-, ठीक है, ये लो बनाओ,
शुरू कर दे सर।
हम्म, बनाओ तो इसका बताओ, एक और डाल, हाँ एक और डाल देते हैं, लो एक और मुबारक हो, यहाँ भी अब बनाओ, बनाओ सब इसका अच्छे से बोले, आराम से रफ वर्क करके अच्छे से पांच मिनट का टाइम लो, सोच समझ के इसका आंसर दो। सब ग्रुप देखो कौन कौन सा है, ये वाला ग्रुप कौन सा है, ये इथाइल ग्रुप है, ये मिथाइल ग्रुप है, ये वाला मिथाइल ग्रुप है, ये भी मिथाइल ग्रुप है। कैसे लिखेंगे नाम है ना, अच्छे से सोच समझ के बताओ।
सर बोले।
हम्म बोलो।
Three comma five
three comma five ठीक है three comma five
trimethyl
five क्या ले बोला? Di methyl
three tri
try.
Try अच्छा ए, मेरे को पहले थ्री कॉमा तब याद रखना तुमको लिखना होगा थ्री कॉमा हर एक मिथाइल का पोजीशन बाद three comma three comma five लिखना होगा ठीक है याद रखना।
yes
ट्राई मिथाइल आगे hyphen
hyphen seven ethyne ethyne
seven ethyl
हम्म।
yes
seven ethyl
no
हाँ यही ना?
no
हाँ।
हाँ हम इसको पहले ये गलत कर देते हैं ई अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले आता है। पक जल्दी कर फिर सही कर सही कर जल्दी से इसको। अल्फाबेटिकल ऑर्डर में कौन पहले आएगा? ई पहले आएगा कि एम पहले आएगा?
चलिए
yes sir yes ethyl पहले आएगा।
हाँ तो लिखो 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 जल्दी लिखो। देखो सबसे पहले देखो जो हम रफ वर्क बोलते हैं ना रफ वर्क कैसे किया जाता है हम उसको समझा। पहले रफ कर लो अलग से एक जगह। क्या कहने का मतलब है इसको समझ लो। रफ करने का मतलब होता है पहले लॉन्गेस्ट चेन एक बार तुम लोग बना दिए जैसे मान लो इसको बनाए लॉन्गेस्ट चेन ठीक है तब गलती नहीं होगा। One two three four five six seven eight nine ठीक है। अब उसके बाद तुम प्रीफिक्स कहाँ कहाँ पे सारा लिखो तो थ्री पे तुमको दो मिथाइल ग्रुप दिख रहा है तो हो गया और फिफ्थ पे एक मिथाइल ग्रुप दिख रहा है तो हो गया three comma three comma five ट्राईमिथाइल, ठीक है। इस तरह से एक रफ वर्क कर लो बगल में। उसके बाद तुमको सेवन पोजीशन पे इथाइल ग्रुप दिख रहा है, तो सेवन पोजीशन पे इथाइल ग्रुप लिख लो। डबल बॉन्ड कितना दिख रहा है, तो फर्स्ट और फोर्थ पोजीशन पे दिख रहा है, तो फर्स्ट कॉमा फोर पे आ, दो गो है तो हो जाएगा डाई इन करके अलग से लिख के रख लो। और तुम्हारा फोर्थ पे आठवें पोजीशन पे तुमको
Eight nine
एट आइन
हाँ Eight पे दिख रहा है आइन, ये तुम लिख लो।
eight nine.
अब उसके बाद अल्फाबेटिकल ऑर्डर लगाओ।
सर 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 हो गया सर, सुनिए ना।
अब मिल गया, हो गया।
हम्म बोलो।
Seven ethyl
Seven ethyl
hyphen
hyphen
three comma three comma five
three comma three comma five
hyphen
hyphen
trimethyl
trimethyl
non
non
hyphen one comma four diene
hyphen one comma four di ene, ene में ई रहेगा लास्ट में?
comma no sir नहीं रहेगा।
नहीं रहेगा। उसके बाद
एट आइन
एट नाइन
एट आई।
हो गया।
क्या लड़की लोग सब शांत रह गई? समझ में आया बच्चा तुम लोग को?
यस सर बन भी गया।
सर हो गया।
बन भी गया, जा तो शांत रह गए, देखो शांत मत रहो ऐसे, ठीक है। चलो आज मेरे ख्याल से बहुत हो गया। IUPAC NOMENCLATURE अभी और बचा हुआ है, ठीक है। अभी सिर्फ याद रखना हाइड्रोकार्बन्स का खत्म हुआ है, फंक्शनल ग्रुप का अभी बचा ही हुआ है, सेकेंडरी सफिक्स वाला तो अभी कुछ काम ही नहीं किए है।
सब वाला बचा ही हुआ है।
सर सेकेंडरी सफिक्स
हाँ सेकेंडरी मतलब फंक्शनल ग्रुप वाला, फंक्शनल ग्रुप वाला अभी बचा हुआ है, ठीक है। और एक बात बता दें, हाइड्रोकार्बन्स वाला में भी एक बचा हुआ है जिसको साइड चेन बोला जाता है, ठीक है, साइड चेन NOMENCLATURE बोला जाता है, वो बचा हुआ है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे एक तुमको देते हैं एक जस्ट एग्जांपल के तौर पे, इसको देख के समझो, ठीक है। जैसे देखो ये वाला C C C C C C C C एक दो तीन चार चार, ठीक है, और डबल बॉन्ड कर दो, यहाँ ट्रिपल बॉन्ड कर दो, और यहाँ पे एक दो, अब ये वाला, ठीक है। अब देखो इसमें लॉन्गेस्ट चेन कौन सा होगा बता सकते हो? इस साइड से अगर स्टार्ट करते हैं तो लॉन्गेस्ट चेन कौन सा होगा? इधर जाएंगे कि नीचे आएंगे?
नीचे।
नीचे आएंगे ना, क्योंकि डबल बॉन्ड सारा रहना चाहिए लॉन्गेस्ट चेन में ही, ठीक है। ये तो जरूरी है, तो जानते ही होगे कि डबल बॉन्ड लॉन्गेस्ट, हाँ डबल बॉन्ड लॉन्गेस्ट चेन में रहना चाहिए, ये तो पता है, ठीक
नीचे आएंगे सर, नीचे।
यस
है। हाँ तो अब ये वाला, अब देखो ये वाला जो है ये कोई नॉर्मल अल्काइल ग्रुप नहीं है, इस तरह का अल्काइल ग्रुप रहता है ना तो इसी को बोलते हैं साइड चेन। ये साइड में एक अलग से चेन हो गया। अगर तुम इसका NOMENCLATURE करने जाओगे, ठीक है, तो नंबरिंग किस साइड से स्टार्ट होगा?
सेवन, ठीक है, थर्ड पोजीशन पे आ जा रहा। One two three four five six seven eight nine ten, ठीक है। अच्छा अब देखो ये साइड वाला चेन का अलग से नंबरिंग करते हैं, वन टू थ्री फोर, तो ऐसे एक अलग से अल्काइल ग्रुप रहता था तो डायरेक्टली लिख देते थे इथाइल सिक्स इथाइल लिख देते थे, लेकिन इसका नाम अलग होगा। इसका नाम क्या दोगे ना, इसका नाम लिखोगे, इसका नाम होगा सिक्स सिक्स और फिर ब्रैकेट में देते हैं वन इथाइल ब्यूटाइल, ठीक है। अब ये कैसे करते हैं इसके बारे में नेक्स्ट क्लास में बताएंगे, ठीक है। ये वाला कैसे नाम, ये प्रीफिक्स का नाम, ये वाला प्रीफिक्स का नाम, ये जो प्रीफिक्स है इसका नाम ये लिखा जाता है, है ना।
हो गया
ये कैसे लिखा जाता है ये चीज के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में, तो इस तरह का ये भी एक तरह का हाइड्रोकार्बन, इसमें भी कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है, ठीक है। तो ये वाला बस एक बोल सकते हो साइड चेन NOMENCLATURE वाला पार्ट तुम लोग को अलग से एक दिन बताएंगे और फंक्शनल ग्रुप वाला पार्ट भी उसी दिन बताएंगे, ठीक है। तब तक के लिए thank you everyone, love you all, bye bye.
Bye sir. Bye sir.
Bye sir.
Bye sir.
Bye sir.
Bye sir.
Bye sir.
Bye bye sir.
Bye sir.
Sir आज कोई और क्लास नहीं है?
आज कोई और क्लास बच्चा, केमिस्ट्री तो हम रखे थे, बाकी तो आइडिया नहीं है मेरे को, एक बार ग्रुप पे मैसेज डाल दो, सर बता देंगे।
नहीं है।
नहीं है, नहीं है, नहीं है,
अब नहीं है कोई क्लास।
ठीक है, देखिए।
ठीक है, ठीक नहीं है, नहीं है, नहीं है, ठीक है रिया,
है।
Yes sir.
okay thank you, bye bye बेटा, चलो।